नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है दस अप्रेल दिन सोंबार खब्रों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर भारत में बागों की संख्या में जोरदार वृधी बिहार भी बना सरवाधिक संख्या वाला राजी सरकारी स्कूलों में किताब के पैसे ना देकर सीधे किताबों का वित्रन करीगी सरकार किदारनाच चारधां 2023 यात्रा में तिर्थ यात्यों को मिलेगी यह सुविधा रिंको सिंग ने गुजरात को हडा कर कॉलकता को बनाया बाजीगर अब चले बरते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों के ओर विस्तार से इसरो में नौकरी पाने का सुनहड़ा मौका बता दे कि इसरो में नौकरी पाने के लिए तकनीशियन भी SSLC SSC मैट्रिक पास होने के साथ NTC या NAC के अलावा NCBT से फीडर्ट्रेड में ITI का सर्टिफिकेट होना चाहिए इसके अलावा तकनीकी Assistant और Mechanical Engineering Production में प्रथम श्रिनी का डिप्लोमा होना भी अनिवार है एक्चोक और योग में द्वार आविदन करने के लिए www.isro.gov.in slash careers पर जाकर 24 अप्रेल तक आविदन कर सकते हैं अब आपके वाहन और आवास का कोड भी जाती जनगन्ना में हुआता है अब राजसरकार लोगों के रहन सहन के स्थिती भी जाती आधाय जनगन्ना के माध्यम से पता करेगी जो लोग आवास हीन और बेघड है उन पड़िवारों की जानकारी भी राज़ सरकार दवरा इकठा की जाएगी साथी साथ किन-किन घडों में मोटर वाहन और अनिश विधाएं अपलब्ध है इसकी जानकारी भी राजित सरकार इकठा करेगी बता दे कि जो लोग आवास हीन है या फिर वहान रखने वाले हैं उन लोगों का कोड भी जाती आधाय जंगर्ना में तैक किया गया है इसमें जिन लोगों का घर नहीं है उन लोगों को आवाश हीन श्रेनी में सरकार के दोरा रखा जाना है और ऐसे लोगों के लिए जातीगर जंगना में कोड 5 का नरधारन किया गया है आवाश हीन लोगों की श्रेनी में वे सभी लोग आएंगे जो स्टीशन, सरक या फुटपात कि किनारे, प्लास्टिक या फिर टेंड का घर बनाकर रह रहे हैं वहीं वाश हीन लोगों के श्रेनी में खपडायल, मकान और झोपरी में रहने वाले लोक शामिल हैं वहीं पक्के मकान में रहने वाले लोगों की श्रिनी में इट, पत्थर, सिमेंट और क्रंकिर के मकान में रहने वाले लोगों को रखा गया है कि इन सब श्रेनी के मकान में रहने वालों लोगों के लिए सरकार तोरा जाती कर जिनगना में कोड निर्धारित किये गया हैं बता दे कि पक्का मकान जहां दो या फिर दो से जादा कमरे हैं उसके लिए एक पका मकार एक कमरा का कोड़ दो, खप्रेल टीन, छट के लिए कोड़ तीन, जोपनी के लिए चार और आवास हिनको कोड़ पांच दिया गया है। और ये गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों किया करती थी। वालमों कि अद्दाही ने हाथ बल्लेबाज थी और मध्यम तेज गेंदबाजी करती थी। 15 दिसंबर वर्स 2000 में कविता रोय ने भारती टीम की ओर से भारत बनाम श्रिलांकाई पहला मैच में खेला। ये साल 2022 में बागो की संख्या बढ़कर 3166 हो गई है। यदि इससे पहले के आक्रे की बात करें तो भारत में बागो की संख्या 2960 ऐसे में कुल 200 बागो की संख्या में विधी हुई है। मालम हो कि यहां आक्रा प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष पूरे होने पर माननिये प्रधान मंत्री नरंद्र मोदी दोरा जारी किया गया। आक्रा जारी करने के बाद प्रधान मंत्री दोरा इंटर्नेशनल बिग कैट्स अलाइंस का भी सुबारम हुआ। बता दे किस अलाइंस की उद्देश बाग और सेर के साथ दुनिया के बिग कैट्स परिवार के साथ प्रमुख परजातियों को सुरक्षत करना है। बता दे किस अफसर पर अमरित काल का टाइगर विजन पुस्तिका का वे मोचन भी किया गया, साथी साथ प्रधान मंतरी दोरा एक इस्तमालक सिक्का भी जारी किया गया है। बताते चले कि बिहार भी उन राजियों में शामिल हो गया है जहां बागो का प्राक्रितिक रूप से सरनरक्षन और उनका जैविक विकास होड़ा है। बिहार का वादमी की टाइगर रिज़र बागो के लिए बिहार में बहतरीन जगा है। बिहार सरीफ सामप्रदाइक हिंसा मामले पर ADG J.S. गंगवार का बयान। लोगो को सामप्रदाइक हिंसा के लिए उक्साने का काम किया गया था। आपको बता दे कि पावापुरी बिहार में नारंदा जिले के राजकीर और बोदगया के समीप इस्थित एक प्रमुक परेटन अस्थल है। इस पावापुरी इस्थल पढ़ी भगवान महावीर को मोक्ष की प्राप्ती हुई थी। बतादे कि पावापुरी का जल मंदर बहुत ही खूबसूरत है जिसके चारो तरफ पानी है जहां से आप सुरियोदे और सुरियास का खूबसूरत नजारात देख सकते हैं। मालुमों कि यह मंदर अपने आप में बहुत ही अद्बुत तरीके से बनाया गया है जिसे देखने वह भगवान ची के दर्शन करने के लिए काफी संख्या में परटक यहां आना पसंद करते हैं। बतादे कि संपुर्ण शहर कैमूर की पहाड़ी पर बसा हुआ है। यहां पर आप समासोरन मंदर, मोक्ष मंदर और नया मंदर भी देख सकते हैं। यह जैन धन के मताव लंबियों के लिए एक अत्यन पवत्र शहर है। बड़ा हाथसा टला बकसर के पास बेपटरी हुई मालगारी। बकसर और मोगर सराय पतना हावडा के बीच रविवार के दिन दिल्ली हावडा मेन लाइन पर एक मालगारी के बेपटरी हो जाने से रेल परिचालन का ठप हो गई। बता दे कि यहां से डुम्राओ के नस्दीक हुआ जहां मालगारी के आठ डप बेपटरी हो गया। विरिंद्र कुमार जोकी पुर्व मधर रेल के मुखे जनसंपर्क अधिकारी है उनके दोरा इस बात की जानकारी दी गई है कि दानापूर मंडल के आड़ा बकसर रेल खंड के बीच डुम्राओ स्टेशन के पास डाउनलोड लाइन पर एक मालगारी के तीन वैगन किताबों के वित्रन कारे का नरदेश सिक्षा विवाग की तरफ से दिया गया है बतारी कि सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को इसी महीने नए किताब मिल जाएंगे इसकी जानकारी सिक्षा विवाग के तरफ से दी गई है मालूम हो कि इससे पहले सरकार के तरफ से किताबों के पैसे सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के अकाउंट में सीधे भेजे जाते थे लेकिन अब सरकार पैसे ना देकर पुस्तक का विद्रन करवा रही है मिल जानकारी के अनुसार राजिक कारे आले से जिला मुख्याले के लिए किताबे भेजी जा रही है फिर यहां से किताबों का प्रखंड अस्तर पर भेज दिया जाएगा परस दो हजार चौबिस तक सौर उर्जा के छेतर में बिहार हासल करेगा बड़ा लक्ष खुद के सोलर पावर्ट प्लांट के स्थापना बिहार में नवीन एवं नवीकरणिय उर्जा के तहत की जा रही है नितीश कुमार अक्सर इसे तरह के पावर प्लान को असली बिजली कहते हैं साल दोहजार चौबिस तक एक आकलन के मताबिक 600 मेगा वार्ट तक सौर उर्जा बिहार की सोलर उर्जा उत्पादन 211 उपलब्ध होगी वर्तमान में बिहार को 760 मेगा वार्ट बिजली सोलर इनर्जी कॉर्पोरेशन ओफ इंडिया के साथ हुए एक करार के तहट मिल रही है ऐसे में बिहार साफ है कि बिजली की कुल उपलदता बिहार में सौर उर्जा का हिस्सा लगभग 1400 मेगा वार्ट तक पहुँच जाएगी साथ ही साथ राजगीर बोध गया पटना और विहार के महतपुन पलेटा कस्थलो पर बिजली की आपूर्थी सौर उर्जा के माध्यम से 24 सो घंटे मिलेगी विदाई समारों पर सक्षिका और छात्राओं के रिस्ते का अनोखा वीडियो हो रहा वारल विहार के मध्यपूरा में सरकारी स्कूल का एक ऐसा वीडियो वारल हो रहा है जहां स्कूल की छात्राओं अपनी सिक्षिका से लिपट कर रोती भी नजर आ रही है बता दे कि वीडियो मध्यपूरा में इस्थित उत्क्रमित मध्य विद्याले मानिकपूर के आठवी क्लास के बच्चों के विदाई समारों का था नजारा इतना भावुक था कि वहां मौजूद हर्चसक्स की आंखे नम थी विदाई समारों के साथ साथ विद्याले के 61 वर्ष पूरे होने पर विद्याले के वाश्रकूत सब समारों का आयोजन भी किया गया था जिस प्रकार छात्राएं और सिक्चि का एक दूसरे से लिप्टी थी यहां एक अनोके इरिस्ते का प्रदर्शन कर रहा था स्कूल में आयूजित हुए इसमारों पर शांस्वितिक कारेक्रम की प्रस्तूती भी बखुवी देखने को मिली बारिश ओ या गर्मी अब राचे भी नहीं होगी बिजली की समस्या अकसर बिहार में पढ़ने वाली भी बिशन गर्मी या फिर मौनसून की तेज बारिश में बिजली आपूर्ती बादित होनी की समस्या देखने को मिलती है लेकर इस बार साउथ बिहार पावर डिस्ट्रिबूशन कंपनी लिमिटेड बिजली कंपनी द्वारा यह दावा किया गया है कि इस बार इस प्रकार की कोई भी समस्या देखने को नहीं मिलेगी बतादी की पेसू जीयम सभी विजली आपूर्ती अंचलन के अधिक्छन अभियनताओं को यह टास्क कंपनी के निदेशक विजय कुमार द्वारा सौपा गया है टास्क को सौपते वे निदेशक द्वारा सक्त आदेश दिया गया है कि गर्मी होया बरसात या फिर आने वाले त्योहारों में बिजली आपूर्ती की विवस्ता किसी प्रकार से बाधित नहीं होनी चाहिए यदि किसी प्रकार से विजली आपूर्ती करने में किसी प्रकार की बाधा आती है तो कम से कम समय में विजली के आपूर्ती पुना बहाल की जाए मिली जानकारी के नुसार निदेशक द्वारा दिये गए एनादेशों को 1 जुन 2013 से 30 नमंबर 2013 सक्स सक्ती से अमल किया जाना है केदारनाथ चारधाम 2013 यात्रा में तर्थ यात्रियों को मिले गी हसुधा अगरा भी 2023 में चार धाम यात्रा पर जाने वाले हैं तो किसी भी तरह की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि अभी यात्रियों को उत्राखंट सरकार के ओर से कहीं सुवधाएं दी जाएंगी तरसल विकेटीशी के CEO योगिंदर सिंग के दोरा दी गई जानकारी के नुसार के दारनात धामे तर्थ यात्रियों के जरूरी सामान के साथ मोबाइल आधी को सुरक्षत रखने के लिए क्लॉक रूम स्थापित करने के तयारी की जारी है विकेटीशी ट्रायल के साथ ही मंदर परिसर में यात्रियों के प्रमुख मार्कों नरधारित होते हैं इस योजना पर काम शुरू हो जाएगा आपकी जानकारी के लिए बता देगी के दारनात धाम की यात्रा के शुरुवात आगामी 25 अपरेल से होने वाली है ऐसे में जिलाधिकारी मयूर दिक्षित के द्वरा किदारनात धाम का नरिक्षन कर पैदल मार्क और किदारनात धाम में होने वाले सभी कारें को 15 अपरेल तक हड़ाल में पूरा करने का नरधेश दे दिया गया है इसके साथी सुलब इंटरनेशन को यात्रा मार के साथी धाम में पड़याथ सोचाल नर्मान को भी जल से जल पूरा करने का नरधेश दिया गया है इसके अलावा जल संस्थान को पानी की आपूर्ती बहाल करने गोड़ा खत्रों के लिए चड़ी आदी की विवस्था करने के भी नरधेश दिये गया है प्रधान मंत्री किसान संपधा योजना को लेकर पसुपती पारस ने कही ये बार किंद्री मंत्री पसुपती कुमार पारस के द्वारा प्रधान मंत्री के नौ वर्ष पूरा होने को लेकर पत्रकारों से बाचीत करते वे बिहार में प्रधान मंत्री किसान संपधा योजना को लेकर जानकारी देते वे बताया गया कि इस योजना के तहत 14 पर योजनाय जिनमे 87.30 करोड रूपे की लागसे 2 मेगा फूड पार्क, 58 करोड रूपे की लागसे 6 कोल्ड चेन, 7.90 करोड रूपे की लागसे 1 मिनी फूड पार्क और 5 फूड प्रोसेशिंग यूनिट पर काम किया जाड़ा है उन्होंने बताया कि प्रधान मंत्री सुक्चम फूड प्रोसेशिंग उद्यम उन्ययन योजना के अंतरगत सभी 38 जिलों के लिए 1 एक जिला, 1 उतपाद के अंतरगत मकान, लीची, आलू, केला, पपीता, बेसन और सतू, चावल आधारित उतपाद आधी की पहचान कर ली कह है, सरकार के उर से उनको प्रोसाहन देने के लिए हर संभव प्रयास किये जा रहा है, उन्होंने बताया कि प्रधान मंत्री सुक्चम फूड प्रोसेशिंग उद्यम उन्ययन योजना के अंतरगत बिहार में 2936 सुक्चम लोन सबसीरी अनुमोदित किया जा चुका है, बिहा पटना मौसम विभाग के द्वारा भी फिशन गर्मी को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है, इसके मुताविक बिहार की राजधारी पटना में अगले हफ़ते से हीट वेव के पहले फेज की शुरवात हो जाएगी पटना मौसम विभाग के द्वारा की भविश्यवानी के अनुसार 15 अप्रेल से पटना समीत राजी के कईजिलों के तापमान में विधी होनी की संभावना है, हाल के दिनों में बारिश या बादल के हालात नजर नहीं आ रहे हैं, ऐसे में अधिक्तम तापमान उपर जाए अवास विभाग के अपर मुख्य सचीव सह पटना मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन के अमडी और 19 नगर निक विकास एवं अवास विभाग के अपर मुख्य सचीव से पटना मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन के अमडी और 19 चावला के द्वारा दी जानकारी के अनुसार पटना म की भूमिकत रेल की खुदाई के लिए 10 से 11 टीवियम मसीन की जरूरत होगी जिसमें पहले चरण के कॉरिडोर 2 के लिए खुदाई का कारे प्राडम हो चुका है बता दे कि पहले चरण के कॉरिडोर 2 की खुदाई का कारे 4 टीवियम की जरूरत से पूरा किया जाएगा जिनमे कि 9 अप्रेल को बिहार की पुर्व मुख्यमंत्री राबरी देवी के 10 सर्कुलर रोड इस्तित आवास पर आरजेडी की ओर से दावत एफ्तार का आयोजन किया गया था जिसमें महागरबंधन के सभी वरस्ट नेताओं की मौजूद की रही वही रोजेदारों का स्वागत बि अबीते दिन हुए इफ्तार पार्टी में जुनेता मौजूद रहे उनमें बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कमार के साथ बिहार विधान सभाक के अध्यक्ष विधान परिसत के सभापती विवन विभागु के मंत्री पुर्व सीम जीतर नाम मांची रोजपार राम विला उसे बिहार में जब से गडबंधन तूता है तब से बीजेपी अपनी नजर बिहार के दस सीटों पर गड़ाए बैठी है बता दे कि इन दस सीटों में कसंगंच, सुपॉल, मुंगे, नवादा, वैशाली, वालमिकी, नगर, जंजारपूर, गया, कटिहार, पुर्णिया, शामिल है, इसके लिए चुनावी तैयारी बीजेपी द्वारा अभी से ही शुरू कर दी कही है, कहीं राज्यों में बीजेपी के सहयोगियों ने बीजेपी का साथ छोड़ दिया, जिसके वज़ा से बीजेपी थोड़ी कमजोर हुई, लेकिन इस बार भी लोगसबा चुन प्रशान किसोर का नेताओं पर हमला, चुनावी राजनिती रहनतिकार प्रशान किसोर के दौरा अपने जनसुराज पदियातरा के दौरान सोनपूर में एकामसभा को संबोधित करते वे नेताओं पर हमला बोला है, प्रशान किसोर ने कहा कि बिहार की जनता को लगता है कि बिहार में जाती की राजनिती हो रही है लेकिन बिहार का कोई भी नेता जाती की राजनिती नहीं करता क्या आपने कभी सुना है कि लालू यादव ने कहा हूँ कि यादस समाज का लड़का बिहार का अगला मुख्यमंत्री बनेगा क्या यादस समाज में उनके लड़की के रावा और कोई पढ़ा लिखा आदमी नहीं है आस सब नीता अपने अपने पडिवार को राज़निती में लाने और कोई न कोई पद दलवानी में लगे है या फिर आपने कभी सुना है कि जीतर ना मांजी किसी दलत लड़की को बिहार का मुख्यमंतरी बनाना चाहते हैं लेकिन नहीं जीतर ना मांजी सिर्फ अपने बेटी को मुख्यमंतरी बनाने के बारे में सोचते हैं और उन्हें दर्द समाज के बारे में कोई चंता होती, तो क्या दर्द समाज में दूसरा कोई काबिल आदमी उन्हें नहीं मिलता? इसलिए आज के समय में नहीं ता सर्फ अपने लड़की की चंता कर रहे हैं, बलकि जाती धर्म के चक्कर में केवर आम जनता पड़ी है. चुराग का नाम सुनते ही भढ़क गये पारस चुराग पासवान और पसुपती पारस की दुस्मनी किसी से छुपी हुई नहीं है ऐसे में एक बार फिर से इसका नमूना बीते दिन विहार की राजधानी पटना में देखने को मिला पता दी कि जब पसुपती पारत से चिराग पासवान से जुरा सवाल पूछा गया तो उस सवाल पर भड़क गया और कहने लगें कि जब उसने ही बोल दिया है कि उसका खून अलग है और मेरा अलग है तो मेरा भतीजा भग कैसे हुआ इसलिए आगे से मेरे सामने उसका नाम मत लीजे का दरसल पसुपती पारस से सवाल पूछा कया था कि राजट की ओर से दी जाने वाले एफ़्तार पार्टी में चिराग पासवान जा रहे हैं लेकिन आप नहीं इस पर जवाब देते वे पसुपती पारस ने कहा कि अडे या चराग पासवान की बात मत करो हमारी बात करो और NDA की बात करो चराग पासवान कहा जा रहा है और कहा नहीं जा रहा उससे हमको क्या मतलब है बिना दफ्तरों के चकर लगाए पीएफ अकाउंट से ऐसे निकाले पैसे हर नौकरी करने वाले व्यक्ति के पास करमचारी भविश्यनिदी संगटन के रूप में कुछ पैसे जमा होते हैं जिसे व्यक्ति अपने रिटायर होनी के बाद विड्रॉल कर सकते हैं लेकिन कई बा लोगों को पीएफ अकाउंट से पैसे को विड्रॉ करने के लिए बैंक या पीएफ ऑफस के चक्कर नहीं लगाने होंगे दरसा सरकार के द्वारा उमंग एप के श्रवात की गई है जिसके जरीए आप आसानी से घड़ बैठे इस काम को पूड़ा कर सकते हैं इसके लिए पीएफ का युनिवर्सल अकाउंट नंबर को अधार से लिंक करना होगा और फिर आप इसके प्रोसेस को फॉलो करके अपने पीएफ अकाउंट से अगले तीं से पांस दिनों में अपनी खाती में पैसे ट्रांसफर करवा सकते हैं रिंकू सिंग ने गुजरात को हडा कर कॉलकाता को बनाया बाजिकर बीते दिन आईपियल 2023 के 16 सीजन के 13 मुकाबले में कॉलकाता नाइट राइडर्स और गुजरात टाइटन्स के बीच एहमदाबाद के नरिंदर मोधी स्टेडियों में हाई वोल्टेज गेम खेला गया तहद गुजरात की ओर से कॉलकाता के सामने 20 ओवर की समाप्ती के बाद 204 रन का विशाल लक्ष खड़ा किया गया जिसका पीछा करते वे 20 ओवर में 207 रन बनाकर तीन मिकेट से कॉलकाता ने जीत तर्च कर ली भारत के त्यास में आज की तारीक है बेहत खा स्वामी दयाना सरस्वती ने 1875 में आरेस तमाज के स्थापना की राम चंदर चटरजी 1889 में गर्म गुबबारी में उरान भरने वाले पहले भारतिये बने भारत का बहु देश्य उपगड़ा इंसिट 111 1982 में सफल प्रच्छेपन हुआ भारत वा इरान के बीस 2001 में तेहरान घोषना पत्र पर हस्ताक्चर हुआ केरल के कुलम जले के पुत्तिलिंग मंदिर में 2016 में लगे भिशन आग से करीब 110 लोगों की मौत हुई 300 से जादा लोग घायल हुए सोडी अमोंकर का 1931 में चन हुआ बालकर में आज हम बात करेंगे साइबर स्वच्टा केंदर के बारे में सोसल मीडिया पर कहीं सुचना बारल होती है लेकिन सभी सच हो यह जरूरी नहीं है इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे साइबर स्वच्टा केंदर के बाड़ी में दरसल P.I.B. ने अपनी टूइट में लिखा है कि हाँ भार सरकार ने नेटवर्क और सिस्टम को नुकसान पहुचाने वाले मालवेर और बॉटने की जाज के लिए साइबर स्वच्टा केंदर उपलब्ध एंड्रोइड 2.3,8,8,6 अपडेट के लिए नए वाटसेप बीटा में चैनल फीचर को स्पोर्ट किया गया यह नया फीचर इंफोर्मेशन को ब्रॉटकास्ट करने के लिए काम आएगा रिपोर्ट में कहा गया है कि वाटसेप पर चैनल स्टेटस टैब के भी वाटसेप चैनल हैंडल को भी सपोर्ट करेगा ताकि यूजर वाटसेप के भीतर अपना यूजर नेम दर्च करके एक स्पेशल वाटसेप चैनल का सच कर सके पीम पद को लेकर गेडा सिंग का बयान के इंद्रियर मत्री गेडा सिंग के दौरा अपने संसीए छेतरबेगू सराई के पांस दिवसिये दौड़ी पर पीम पद को लेकर बिहार के मुखे मंत्रे नितीश कुमार पर जमकर निशाना साधा गया उन्होंने कहा कि CM नितीश PM बनने के मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं और इसके लिए विदावत एफ्तार और मौलाना टूपी पहने में व्यस्त है उन्होंने कहा कि नितीश कुमार को मुंगेरी लाल के हसीन सपने देखने में से कौन रोख सकता है उन्हें लगता है कि अगर वह मुसल्मान को खुश कर देते हैं तो वह पीएम बन सकते हैं पिहार के साथ पूरा देश नरिंदर मुदी को 2024 में प्रधान मंतरी मान चुका है इसलिए प्रधान मंतरी का पद खाली ही नहीं है एसे में स्यम नितीश कुमार को मुँगेडी लाल का हसीन सपना देखना बनता है इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल के और आज का सवाल है आपके नुसार बिहार में लोग के समाब डंग के आधार पर निताओं को चुनाव में वोड देते हैं आपने जवाब हमें मारी कमट सेक्षन में लिखकर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खब्रों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी नियूज और चाहिए अगरा आप यूटूब से देखने चानल को सब्सक्राइब करना और अगरा फेस्बू से देखने तो पेस को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद